हिंदुओं का महत्वपूर्ण त्यौहार दुर्गा पूजा को विजयादशमी या दशहरा भी कहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि पौराणिक कथा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि इसी दिन मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी ने रावण को मारकर उन पर विजय प्राप्त किया था और अपने सीता को वापस लेकर आ गए थे। तो ऐसा हुआ जब भगवान रामचंद्र ने रावण की नाभि में तीर मारा और वह अर्धमूर्छित होकर के रणक्षेत्र में गिर पड़ा, तब भगवान रामचंद्र ने अपने छोटे भाई लक्ष्मण से कहा कि लक्ष्मण, रावण बहुत ही बड़े महान पंडित थे, उनसे जाकर के अंतिम क्षणों में कुछ सीख ले लो, कुछ शिक्षा ले लो। अपने बड़े भाई की बात मानकर लक्ष्मण रावण के सिर के पास जाकर खड़े हो गए। कुछ देर खड़े रहे। रावण ने उन्हें देखा लेकिन कुछ नहीं कहा। लक्ष्मण अब बड़े भाई के पास वापस आए और उन्होंने कहा कि भैया, रावण ने हमें कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने कुछ भी शिक्षा नहीं दी। इस पर बड़े भाई श्री रामचंद्र ने लक्ष्मण को समझाया कि भ्राता, जब भी हमें शिक्षा ग्रहण करना होता है, जब भी हमें किसी से कुछ सीखना होता है, तो हमें उनके पैरों के पास जाकर खड़ा होना चाहिए। अपने बड़े भाई की बात मानकर छोटे भाई रावण के पास वापस गए और उनके पैरों के पास जाकर बैठ गए। तब रावण सब कुछ समझ गए और वो लक्ष्मण को अपने अंतिम क्षणों में ये तीन बातें बताई थी जिसको सुनकर आप भी शायद दंग रह जाएंगे। पहली बात उन्होंने यह बताई थी कि लक्ष्मण, मेरी तीन इच्छाएं थी जो मैं जीवन में हमेशा पूरी कर सकता था, लेकिन किसी कारणवश हमने इन्हें पूरा नहीं किया। इसका कारण सबसे बड़ा यह था कि मैं हमेशा अपने काम को कल के लिए टालता रहा और वो कल तो कभी नहीं आ सका, लेकिन मेरा काल आ गया। पहली इच्छा उन्होंने बताई अपनी कि मेरी पहली इच्छा थी अग्नि को धुएं से अलग करना, यानी कि आग से धुआं अलग हो जाता। दूसरी इच्छा थी रावण की मृत्यु पर विजय प्राप्त करना, यानी कि उनके अनुसार शायद इस संसार में कोई भी नहीं मर पाता। तीसरी इच्छा थी आकाश और धरती के बीच सीढ़ी का निर्माण करना। ये तीन इच्छाएं रावण की थी। और उन्होंने अंत में लक्ष्मण से ये भी कहा कि लक्ष्मण, मैं तीन बातें बताने जा रहा हूं जो शायद आगे आने वाली पीढ़ी को और तुम्हें भी बहुत काम आएगी, जीवन भर काम आएगी। इस शिक्षा को जरूर आगे बढ़ाना। उन्होंने कहा था कि कभी भी शुभ काम में देरी मत करना। कोई भी शुभ काम जैसे ही आपके दिमाग में आए उसे तुरंत करने की भरपूर कोशिश करना और बुरे काम को हमेशा टालते रहना। दूसरी बात उन्होंने बताई थी कि अपने दुश्मन या ओपोनेंट को कभी भी छोटा और कमज़ोर मत समझना। मैं पूरे जीवन बंदर भालुओं को छोटा कमज़ोर समझता रहा, लेकिन वही बंदर भालू आज हमसे जीत गए। तीसरी बात जो उन्होंने बताई थी कि कभी भी अपने रहस्य को, अपने सीक्रेट को किसी से शेयर मत करना, चाहे वो आपका कितना भी प्रिय ना हो, क्यों ना हो। ये बात उन्होंने इसलिए बताई थी कि उनके भाई विभीषण को सब कुछ उनके बारे में रहस्य पता था और फिर बाद में जाकर के वो राम के साइड में होते हैं, सारी बातें बताते हैं और जो रावण की मृत्यु का कारण बनते हैं। तो ये बातें थी जिसको आप भी अपने जीवन में अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी काम को कल के लिए मत टालें, उसे तुरंत फिनिश करने की कोशिश करें। किसी भी दुश्मन को, ओपोनेंट को छोटा और कमज़ोर ना समझें और कभी भी अपने रहस्य, अपने सीक्रेट को किसी से शेयर ना करें। कृपया करके इस वीडियो को मैक्सिमम लोग तक शेयर कीजिए। कुछ न कुछ शिक्षा जरूर हर किसी को मिलेगी और नहीं तो वो बातें जो पौराणिक कथा के अनुसार आज तक चलती आ रही हैं, जरूर किसी न किसी तरीके से हर किसी का लाभप्रद करेंगी, लाभदायक सिद्ध होंगी। तो बस अगर वीडियो पसंद आ गया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर तो करना ही करना है, और अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you for watching and all the best and happy Dussehra to all of you young ladies and gentleman. God bless you all and once again happy Dussehra.